हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई video में। तो आज की इस video में हम देखने वाले हैं कि अगर आपको UPI ID Phonepe application के ऊपर चेक करना होगा तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि जब भी मैं आगे कोई video अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो बिना किसी देरी के दोस्तों जल्दी से ये video स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे जो है आपको phonepe का एप्लीकेशन यूज़ करना है या फिर ओपन करना है। यहाँ पे जो है ये phonepe का एप्लीकेशन है, ये हम पहले ओपन कर देंगे यहाँ। तो एप्लीकेशन ओपन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा। और सबसे पहली चीज़ अगर आपने यहाँ पे नोटिस की हो तो phonepe के ऊपर भी हमें होम स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे ये जो पार्ट आपको दिख रहा है, यहाँ पे आपको आपका UPI ID देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो माई UPI ID वहाँ पे दिया गया है और उसके बगल में जो है यहाँ पे आपका phone number at the rate Y B L. तो यहाँ पे वाई बी एल जो है वो येस बैंक लिमिटेड है। तो फ़ोन में भी, phonepe में भी जो है यहाँ पे हमें टाइप देखने मिल जाता है बैंक्स के साथ, जहाँ पे आप चेक कर सकते हो। जैसे कि गूगल पे पे था, वहाँ पे भी बैंक के साथ टाइप था, तो जिस भी बैंक के साथ टाइप होगा उसका आपको आगे यहाँ पे इनिशियल्स देखने मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये तो पहला तरीका था आ, वो इस पे UPI ID check करने का, ये होम स्क्रीन के ऊपर आपको देखने मिल जाएगा। जो सेकंड तरीका है, आपको यहाँ पे आपका जो प्रोफाइल पिक है वहाँ पे आपको क्लिक करना है। उस तरीके से आप सेकंड टाइप से आपका UPI ID check कर पाओगे। तो जल्दी से हम उसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो हमारा प्रोफाइल जब ओपन हो जाएगा तो हम यहाँ पे कुछ तरह तरह की चीज़ें देख सकते हैं। यहाँ पे पेमेंट मेथड्स है, बैंक अकाउंट्स आपको आपके देखने मिल जाएंगे कि कौन से कौन से बैंक अकाउंट आपने लिंक किए हैं। आपको ये वाला जो ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है UPI ID, वो वाला ऑप्शन यहाँ पे आपको ओपन करना है। तो जल्दी से ओपन कर देंगे। तो जैसे ही यहाँ पे आप UPI ID वाला ऑप्शन ओपन करते हो तो यहाँ पे आपको कई आईडीज़ देखने मिल जाएंगे। तो जिसमें आप पहला वाला देख सकते हो यहाँ पे वाई बी एल है। तो यहाँ पे मेरा जो एक बैंक अकाउंट है उसके लिए एक है, दूसरा जो बैंक अकाउंट है उसके लिए एक है। यहाँ पे नीचे भी आप देख सकते हो at the rate I B L दिया हुआ है, तो वो एक बैंक अकाउंट के लिए है, दूसरा भी एक बैंक अकाउंट के लिए है। और जो लास्ट में आप यहाँ पे नीचे देख सकते हो यहाँ पे भी एक आईडी दिया गया है। तो phonepe में आपको ऑप्शन मिल जाएगा आपके जो भी बैंक अकाउंट जिसमें you know आपने कनेक्ट ऑलरेडी किए हैं, लिंक किए हैं आईडी पे, तो उसमें आपको चूज़ करने का ऑप्शन आएगा कि आपको कौन से बैंक का यहाँ पे ऑप्शन जो है चूज़ करना है और आप वो UPI ID अपने लिए एक्टिवेट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने तीनों UPI ID जो है एक्टिवेट कर दी है, तो यहाँ पे इसीलिए मुझे ये तीन आईडीज़ यहाँ पे देखने मिल रहा है। तो ये था दूसरा तरीका। तो phonepe में जो है दोस्तों आप दो तरीके से आपका UPI ID check कर सकते हो।
एक तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन जो आपको होम स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाएगा और जो दूसरा वाला ऑप्शन है वो आपको आपके प्रोफाइल पिक के ऊपर क्लिक करके यूपीआई आईडीज़ वाले ऑप्शन में जाना है और उसमें जाके आपको यहाँ पे ये सारे जो है आपको यूपीआई आईडीज़ देखने मिल जाएंगे। तो दोस्तों बस यही था आज की इस video में। I hope आपको ये video पसंद आया हो। आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगा है तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा। नीचे कमेंट सेक्शन में आप मेंशन कर सकते हो कोई भी सुझाव आपके होंगे तो, और मेरे चैनल को आप ऐसे ही फॉलो करते रहिएगा मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। तो दोस्तों देखने के लिए धन्यवाद।